नमस्कार स्वागत आपका वेकप देली नियूस में मैं हूँ सुमन देखी हमारी ये खास रिपोर्ट माधीपुर के साई जीवाधारा सेबा समीती की फाउंडर रेनू लुथरा के जनम दिन पर सेलिब्रीटी गेस्ट राकेश रोशन पहुँचे और अपने आने वाले शो मिस्टर एंड मिस दिव्यांग गोड गिफ्ट चाइल्ड इंडिया दोहजार अठारा सीजन वन के बारे में भी लोगों को बताया करते हुए मैं एक दिव्यांग बच्चों से मैं जूर रहा हूं और दिव्यांग बच्चों के लिए मैं फैशन शो भी और्गनाइज कर रहा हूं और उसमें मेरा असोग जी का पूरा-पूरा साथ है उसके बाद जो हमारा शो का नाम है मिस्टर रामेज दिव्यांग गॉड़ गेप चाल्ड इंडिया 2018 सीजन वन बट ये शो सिर्फ एक फैशन शो नहीं है जिस तरीके से डेली में आज की फैशन शो होते हैं और बंद हो जाते हैं पता नहीं चलता कि बच्चे कहां जाते हैं मॉडल नहीं बन पाते हैं उसके बाब जूदी लोग फैशन शो में सिफ पार्टिसेपिच करते रहते हैं बट ऐसा नहीं है मैं जो हूँ सिफ दिव्यांग बच्चों के लिए किसने शायद सोचा भी नहीं होगा कि दिव्यांग बच्चे सीरियल कर सकते हैं नहीं बट मैं दिव्यांग बच्चों पे सीरियल लेके आना चाहते हूं और मैं सीरियल बनाने भी वाला हूँ और उनको प्रॉपर तरीक से एक प्लैटफॉर्म दोंगा वर्ट दोंगा और प्लस जिनको जो ज़रूरत होगी मैं उनको फ्रेंट में लाके रख दोंगा मैं अशोक कुमार मैं एक NGO से हूँ आधाश कुछल विकास फांडिक्शन से और चेर्मेर हूं NGO का और हम एक सोल आ रहे हैं डिव्यांग बच्चों के लिए जो एक बहुत बड़े प्लेटफॉम पे जो है डांस, मॉदलिंग, सिंगी, एक्टिंग मैं मुझे शोक के बारे में बताया है, जितना हो सकेगा हम इनको सबोर्ट करेंगे शोक के लिए और जितना हो सकेगा जो कोर्सिस होंगे हम भी कोशिश करेंगे कि करवाएं जितना करवा पाएंगे हम यहाँ पंकज जैश्वानी, अशोक और भी अतिती मौजूद रहे तो बच्चों को पढ़ाती है, सनस्कार देती है, जो की जोपरी से जवाते हैं, सलम के बच्चे आते हैं, काम तो उनके लिए करती है, जेनु लूथरा जी उसकी अज्यक्षे हैं. और उसके साथ साथ मैं अभी सोसल एक्टिविटीज से भी जूर रहा हूं, अभी कापी टाइम नहीं हुआ है मुझे, बट मैं भी एंजियो में जा रहा हूं और देख रहा हूं कि क्या काम कौन कर रहा है, यहां पर जब मैं आया तो बहुत सारी चीजे मुझे देखने को मिल जरौत है, जैसे नीड है उनको को सिलाई मेशीन की या कोई बील चीर ट्राइस सेकल, तो हमने एक प्लान बनाया कि मैं जिनको जरौत है उनको ऐसा जरौत की पूरी किये जाए, तो मुझे बहुत ही खुशी हुई है, जिस तरह से इनोंने एंजियो में बच्चों को जिसमें कि अगर कोई ब्लाइंड है, तो वो कम्प्योटर टीक कर रहा है, और जो जिनकी टांगे नहीं है, वो डांस में एक नंबर का मतलब की माहीर है, तो हम लोग हैरान है, आज मैं देखकर हैरान हो कि बच्चों में इतना टालेंट है, जो इस तरह से और जिसको उभार पार्टी की तरफ से भी कोई इन्हें हल्प होगी, तो मैं यहां वादा करके जाती हूँ कि हमारी पार्टी की तरफ से इनको पूरी सहायता मिलेगी, और जहां तक कि दिन रात अगर इनको मेरी तरफ से भी कोई हल्प की जरूरत है, तो मैं इनके लिए हाजी हूँ Bureau Report, WackUp Delhi News